गाओं की एक चोटी सी जगा पर देविका ढदावा चलाया करती थी देविका एक बुजुर्ग महिला थी जिसकी सादगी और मेहनत सबी को बहुत प्रभावित करती थी और उसके परिवार में उसका बेटा मोहन और उसकी बहु रानी रहा करते थे मोवन जहर में नौकरी किया करता था और महीने में एक दो बाज यह अपने घर आया करता था रानी की सास अपने धाबे पर ही घर का खर्चा चला रही थी एक दिन जब यह अपने घर से धाबे पर जाने के लिए निकल रही होती है तबी रानी उन्हें आवास देते हुए बोलती है मा जी कुछ खा कर तो जाएए आप ऐसे ही धावी पर जा रही हो और जाते ही काम में लग जाओगी फिर आपको खाने पीने का कुछ भी होश नहीं रहेगा क्योंकि आपको अपनी धावी के लावा तो कुछ दिखाई ही नहीं देता बहू मेरी चिंता मत कर और अपने खाने पर ध्यान दे मुझे बस तेरी ही चिंता लगी रहती है तू वैसे ही इतनी कमजोर है और घर का सारा काम तेरे ही सर पर पड़ जाता है मैं चहा कर भी तेरी कोई मदद नहीं कर पाती हूँ मा जी घर में कितने ही लोग हैं जो घर में काम होता है मोहन जी तो शहर में रहते हैं आप पूरा दिन धावी पर रहती हो तो आप से मैंने कितनी बार बोला है कि आपके साथ में धावी पर चलती हूँ आपको भी थोड़ी मदद मिल जाएगी और मेरा भी दिल थोड़ा लगा रहेगा लेकिन आप हो कि मेरी सुनती ही नहीं हो बहु मैं जानती हूँ कि तुझे मेरी चिंता है लेकिन हमारे घर की बहु घर से बाहर पैर नहीं निकालती है बस इसलिए मैं तुझे अपने साथ धावी पर नहीं ले जा सकती हूँ क्योंकि वहाँ पर बहुत रहके लोग आते हैं पता नहीं कौन किस नजर से देख रहा है मैं नहीं चाहती कि किसी की बुरी नजर तेरे उपर जाए ये मत सोचना कि मैं छोटे सोच वाली हूँ बस आज कल के माहौल को लेकर थोड़ा सा डरती रहती हूँ नहीं माजी ऐसा क्यों सोच रही हो मैंने तो ऐसा कभी नहीं सोचा मुझे अच्छी तरह से पता है कि आप मेरी लिए जो कुछ भी करोगी न अच्छा ही करोगी ठीक है बहू अब मैं धावी पर चलती हूँ वैसे भी तुससे बात करते करते बहुत समय हो गया है मैं और देर नहीं करना चाहती हूँ देविका इतना कहकर अपने धावे पर चली जाती है और अपने कामों में लग जाती है देविका के ढ़ावे की खासियत थी उसका साधा स्वादिष्ट भोजन देविका की रसोई में बने हुई रोटियां और सबसियां खाने वाले हर वेक्ति को घर के खाने की याद दिलाया करती थी देविका के धावे पर रोज गाउं के किसान मजदूर और कई लोग आया करते थे सबी को देविका के हाथ का बना हुआ खाना बहुत पसंद था एक दिन गाउं में सरपंच रामला देविका के धावे पर आते हैं उन्होंने देखा कि धाबा बहुत छोटा है और खाना बहुत ही सादा है लेकिन खाने में किसी तरीके की कोई कमी नहीं है तब ही रामलाल देविका से कहते हैं अम्मा जी आपका धाबा तो बहुत अच्छा है लेकिन इसको थोड़ा बड़ा और सुन्दर बनाईए और ताकी जादा लोग आ सकें सरपन जी मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं इसे बड़ा और सुन्दर बना सकूँ मेरे लिए सबसे महत्पून बात है कि मेरे खाने से लोग खुश रहें बेवे अम्मा जी अब कहें पैसों की चिंता करती है जब काम शुरू होगा तो कहीं न कहीं से इंतजाम हो ही जाएगा सरपंजी जब मुझे अच्छी तरह से पता है कि मेरे पास इतने पैसे नहीं है मैं ऐसा काम क्यू करूँ मुझे अपने घर का खर्चा उठाने बस मुझे दाल रोटी मिल जाए बस वही मेरे लिए काफी होता है देविका की बात सुनकर रामलाल उसकी मदद करने की सोचता है उन्होंने गाओं की पंचायत में इस बात को उठाया और सभी सदस्वय ने मिलकर तै कि देविका को कुछ आर्थिक मदद की जाए कुछ तिनों बात पंचायत ने देविका को एक बड़ी रिकम दे दी देविका ने उन पैसे से अपने धाबे को एक नया रूप और परिवर्तन दिया धाबे में कुर्सिया, मेज, साफ सुथरी, रसोई, आधी जैसी चीजों का प्रबंद किया गया उन्होंने कुछ नए बर्तन भी खरीदे जिससे धाबा और भी सुन्दर लगने लगा धाबे की सास सजावट से गाओ के लोग बहुत खुश हो जाते हैं और भी जादा लोग देविका के धाबे पर अने लगते हैं देविका ने अपने धाबे के खाने का स्वाद वही रखा जो की पहले था उन्होंने अपने धावे का नाम गरीब सास का धावा रखा था ताकि लोग जान सके कि इस धावे की मालकिन कितनी जादा महंती और लगंची लोरत है इन सब के बारे में सुन कर उसकी बहु बहुत खुश होती है और वहें अपनी सास से बोलती है मा जी मैं आपकी इस नई काम्यावी से बहुत खुश हूँ पुरे गावे में बस आपकी धावी के चरचा चल रही है मुझे सच में बहुत खुश हुई कि आपका धावा इतना चरचा चल रहा है बहु इस काम्यावी में सिर्फ अकेला मेरा ही हाथ नहीं है बलकि पूरे गाओं वाले और सरपन जी का बहुत बड़ा हाथ है उन सभी लोगों ने मिलकर मुझे इतनी बड़ी रकम दी जिससे मैंने अपने धाबे का रूप बदला भगवान उन लोगों को हमेशा खुस रखे उन लोगों ने मेरी गरीबी को समझा और मेरे साथ दिया है देवी का पूरी लगन और मेहनत के साथ धाबे पर काम करने लगती है समय के साथ उसका धाबा पहले से भी जादा अच्छा चलने लगता है एक दिन बहुत बड़ा व्यपारी जिसका नाम राजेश गुपता था वहे अपने दोस्तों के साथ देवी का के धाबे पर आता है राजेश शहर का एक प्रस्तद्व व्यपारी था उसने देवीका के धाबे का खाना खाया और वहे काफी जादा प्रभावित भी हुआ और देवीका को अपना धाबा और बड़ा करने का सुझाव भी देता है लेकिन देवीका मना कर देती है फिर भी राजेश गुपता उसे समझाता है और उसे आसवाशन भी देता है कि वो उसकी मदद करेगा इसके बाद राजेश गुपता ने अपने व्यपार के माधम से देविका के ढावे की तारीफ की और उनके ढावे को और भी जादा प्रसिद्ध बना दिया अब देविका का ढावा केवल गाव का नहीं बलकि आसपास के शहरों का भी प्रसिद्ध ढावा हो गया था अब दूर दूर से लोग देविका के ढावे पर आने लगते हैं देविका ने अपने धाबे में और लोगों को काम पर रख लिया था, ताकि ग्राहकों को सारी सेवाई समय पर मिल सके अबी देविका का बेटा मोहंस शहर से यह गांव आता है, और अपनी मा के धाबे को देख कर हेरान रह जाता है, और बोलता है क्या बात है मा आपने धावे का नक्षाई बदल दिया ऐसा लगी नहीं रहा है किसी गरीब का धावा है यह तो बिल्कुल किसी अमीर का फाइव स्टार होटल जैसे लग रहा है लेकिन आखिर यह सब हुआ कैसे बेटा यह सारा चमतकार गाओं के लोगों और सरपन जी की मदद के कारण ही हो पाया है लोगों को मेरे हातों का खाना बहुत पसंद आया इसके बाद उन लोगों ने इस धावे को सुधारने का फैसला किया उसके बाद पंचायत ने मिलकर मुझे पैसे की बहुत बड़ी रकम पंदी उन ही पैसों से मैंने ये सब किया है उसके बाद एक व्यपारी भी यहां पर आया और उसने अपनी जानकारी से मेरे धावे को सहर तक पहुँचाया अब सहर से भी लोग यहां खाना खाने के लिए आते हैं वैसे मा एक बेटे का फर्स बनता है कि वो अपनी मा का ना आम रोशन किया है मा आपकी तरक्की देखकर मैं आज बहुत खुश हूँ बेटा मैं तुछ से बात करना चाहती हूँ क्या तु मेरी बात मानेगा हा मा कहिए ना क्या कहना है आपको वैसे मैं आपकी सारी बात मानूंगा क्योंकि एक बेटे होने का फर्स निभा तो पाया लेकिन कम से कम आपकी बात मान कर आपको खुशी तो दे सकता हूँ इसी ना तू भी मेरे साथ मिलकर इसी डाबे को चलाएं इसी बहाने तू बहु के पास भी रह पायगा। तू सहर चला जाता है तो बहु बहुत अकेली हो जाती है क्योंकि मैं भी डाबे के काम में पूरे दिन लगी रहती हूँ वो मुझे कहती नहीं है लेकिन हर पल तुझे याद करती है बेटा वैसे मा आप कहतो सही रही है क्योंकि बार बार मुझे शहर से गाओं गाओं से शहर जाने में बहुत दिकते होती है और बहुत परेशानी होती है और आप लोगे बेना मुझे कुछ अच्छा भी नहीं लगता है और वहाँ पर रानी की भी याद आती है और एक पती होने के नाते उसका सुख दुख देखना भी तो मेरा फर्ज बनता है न अजब मैं आप लोगे साथ रहता हूँ न तो मुझे दुनिया की सारी खुशिया मिल जाती है और जब अकेला शहर में रहता हूँ तो बहुत बुरा फील होता है इसलिए अब मैं आप लोगे साथ रहूँगा और एक बेटे का और पती का दोनों का फर्ज न अच्छे से निवाऊँगा बेटा इसका मतलब तू अब सहर लोटकर नहीं जाएगा न यहां मेरे साथ रहे कर ही धाबे को संभालेगा न नहीं मा आप लोगे का साथ दूँगा और आपके साथ रहूँगा और इस धाबे को न अच्छे से समालूँगा और आपके साथ मिलके इस धाबे को बहुत आगे तक लेकर जाऊँगा अपने बेटे की बाद सुनकर देविका उसे गले से लगा लेती है और वहे इस बात को सोच कर खुश थी कि अब उसका बेटा हमेशा के लिए उसके साथ ही रहेगा मोहन ने भी अपनी मा के धाबे पर मदद करना शुरू कर दिया उसने धाबे को और भी जादा सुन्दर और व्यवस्तित बना दिया अब देविका का धाबा एक उधारन बन चुका था कि कैसे साथगी मेहनत और सच्चाई से सफलता को हासिल किया चा सकता है धीरे धीरे देविका की उम्र पढ़ती जाती है और वहे धाबे के काम को संभालने में असमर्थ हो जाती है जिसके कारण उसने अपने बेटे को धाबे की सारी जिम्मेदारी सौम दी थी मोहन में अपनी मा के दिखाए हुए नक्षे कदम पर धाबे को चलाता है और स्वाद को यूँ ही बरकरार रखता है सुनैना रसवई में सब के लिए खाना बना रही होती है और खाना बननाने के बाद सुनेना सब के लिए खाना लगा देती है टेबल पर दाल चावल, रोटी सबची सब था ये देखकर सुनेना की मा उर्मिला को तो काफी अच्छा लगता है लेकिन सुनेना की बड़ी बेहन मदू को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वग कहती है अरे ये क्या सुनेना, आज फिर दाल चावल बना दिया तुम्हें पता है न, मुझे ये सब नहीं पसंद है कभी मैगी समुझ से ऐसा कुछ भी बनाया करो ये क्या हर वक्त बस यहीं बना देती हो तुम एक तो तु कभी कुछ बनाती नहीं है बड़ी बहन तु है, लेकिन फिर भी तेरी छोटी बहनी सब कुछ बनाती है अरे, जब वो बेचारी ये सब कर रही है तो तो चुप-चाप खा क्यों नहीं लेती कमी निकालना जरूरी है क्या मैं कमी कहा निकाल रही हूँ मैं तो बस बोल रही हूँ कि मुझे ये सब नहीं पसंद है तो मैं ये सब नहीं खाने वाली हूँ लेकिन हमेशा ये सब बनाना जरूरी है क्या कल भी मैंने दाल चावली खाये थे और फिर आज भी ये दीदी, अब हर रोज मैं बाहर का कुछ नहीं बना सकती न और आपने दिन में समोसे खाये थे तो रात में दाल चावल ही खा लो न फ़र जगा आपको दाल चावल ही खाने को मिलेगा देखो, मैं तो नहीं खाऊंगी दाल चावल मैंने पहले ही कहा था कि ये सब नहीं खाऊंगी मैं लेकिन फिर भी बना दिया है मैं नहीं खा रही है ये दाल चावल मैं जा रही है अपने लिए कुछ बाहर से ओर्डर करने सुने न तू खा इसे तो पता नहीं सड़ी वी चीज़े क्यों पसंद आती है खाने दे जो खाना है खाए तू ये खा थोड़ी भी अकल नहीं है इस लड़की में छोटी बहन सब बना रही है लेकिन खाने की कदर नहीं है इसे मा खाने की बहुत कदर है तभी तो मैं पहले ही बता देती हूं कि मुझे क्या खाना है लेकिन अब जो मुझे खाना होता है न वो बनता तो है नहीं तो इसमें क्या ही मेरी गलती है कभी अपनी लाडली बेटी को कुछ बोल भी दिया करो आस तक भी ऐसा नहीं हुआ कि वो खुद अपनी मरजी से बना दे जो मुझे अच्छा लगता है तू यहां हमें शांती से खाने दे तू तो मंगबा रही है ना अपने लिए बासी गंदा खाना तो वही खा लेकिन यहां से थोड़ा दूर ओकर क्योंकि हम तो यही खा रहे हैं और हमें थोड़ा शांती चाहिए मदू वहां से अपने कमरे में चली जाती है और कमरे में जाने के बाद मदू बाहर से खाना ओडर करती है और काफी देर में जब ओडर किया हुआ खाना आता है तब ही मदू कुछ खाती है और मदू को शुरू से ही घर का खाना अच्छा नहीं लगता था इसलिए वो ऐसे ही अक्सर करती थी इन सब बातों से उर्मिला भी कई बार बहुत ज्यादा परिशान हो जाती है लेकिन अब भला अपने ही बेटी को क्या कहे उर्मिला भी इसलिए चुप हो जाती है कुछ दिनों बार मधु के लिए एक बहुत ही अच्छा रिष्टा आता है जिसके बारे में जब उर्मिला को पता चलता है तो वो बहुत ही ज्यादा खुश होती है और वो मधु और सुनैना को बताते हुए खहती है आज तो भगवान की इतनी अच्छी क्रिपा हुई है हमारे उपर मधु के लिए एक बहुत ही बड़े और अच्छे परिवार करिष्टा आया है उनका कहना है कि उन्हें मधु बहुत अच्छी लगी है इसलिए उन्होंने ये सामने से रिष्टा भेजा है मारी मधु के लिए अगर हम हा कर दे तो जल्दी बात आगे बढ़ेगी मा आपने क्या खबर सुनाई है सच में बहुत मज़ा आ गया ये खबर सुनकर तो बात आगे बढ़ाते हैं न अरे अरे ये क्या हो रहा है मेरी शादी के बाते हो रही है और कोई मुझ से कुछ पूछ भी नहीं रहा है पूछना क्या है मधु ऐसे इस्ते बार-बार थोड़े आते हैं उनके परिवार के बारे में काफी सुना भी है लेकिन मा मुझे इतनी जल्दी शादी नहीं करनी है और मैं उस लड़के से मिली भी नहीं कभी मिली नहीं है तो मिल लेना तू मिलेगी लड़के से तो तू भी कहेगी कि मा बात आगे बढ़ाओ क्योंकि तूने देखा है लड़के को वो है ना नुकड़ पर जुन का बहुत बढ़ा सा घर है काफी अमीर है उन्हीं का बेटा है अरजुन उन्हें तू बहुत पसंद आई है वैसे अरजुन को कई बार देखा तो है मैंने इतना भी बुरा नहीं है शादी तो करी सकती हूँ लेकिन एक बार मा आप बात कर लो कि शादी से पहले मिलने की चल ठीक है अगर तू इतना बोल रही है तो मैं उनसे बात करती हूँ इस बारे में कि वो तुम दोनों को एक बार मिलने दे ताकि तुम एक दूसरे को चान सको क्योंकि शादी भी तो तुम दोनों को ही करनी है और मिला लड़के वालों से बात करती है और वो भी मान जाती है दोनों परिवार की रजामंदी से कुछी दिनों में अरजुन और मधू की शादी भी हो जाती है शादी का पहला दिन था और मधू सब के साथ खाना खाने बैठती है तो मधू देख दी है कि वहाँ बस सलाद था यह देखकर मधू अपनी सास नीलम और पती से कहती है ये क्या माजी, यहां तो बस सलाध ही है, बाकी का खाना रोसोई में है क्या? मैं लेकर आती हूँ एक मिनट बहु, यही सलाध हम भी खाते हैं, हमें अपनी सेहत की बहुत चिंता रहती है इसलिए हम सलाध ही खाते हैं जादातर अब तुम भी इस घर का हिस्सा होतो अब तुम्हें भी यही खाना पड़ेगा माजी लेकिन मुझे यह सब खाने की आदत नहीं है मैं ज्यादतर बहार कही खाती हूँ फिर मैं यह सब कैसे खा सकती हूँ मैं अपने लिए कुछ और अलग बना लेती हूँ आप यह सब खा लीजे नहीं बहू, हमारे घर में ऐसा नहीं होता हमारे घर में सभी लोग एक ही चीज़ खाते है किसी के लिए कुछ अलग नहीं बनता और कुछ दिनों में तुझे भी सलाद खाना पसंद आएगा मधू को अपने ससुराल में दाल चावल भी नसीब नहीं हो रहा था और वो किसी से कुछ भी नहीं कहती लेकर यह सब मधू को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा था कई दिन हो जाते हैं और मधू ने बस सलाद ही खाया था कुछ दिनों बाद जब वो अपनी मा के घर आती है तो बोलती है मा जल्दी से दाल चावल ले हो वो ज्यादा भूग लगी है मुझे दिदी आप यहां इतने दिनों बाद आई हो आज मैं आपकी पसंद का खाना बनाती हूँ दून रही है तेरे ससुराल वाले तुझे कुछ खाने को नहीं देते हैं क्या जो तु इतना चट पटा रही है क्या हुआ अब तुझे नहीं खाना के समोसे मैगी मा मैं जिस ससुराल में गई हूँ ना वहां दाल चावल ही नहीं मिल रहा है बस सब लोग सलाद ही सलाद खाते मुझे तो ऐसा लग रहा है कितने दिन हो गया है और मैं दाल चावल खाई नहीं हूँ भूख बढ़ती जा रही है अब तो मा दीदी आप रुको यहीं मैं आपके लिए अभी लेकर आती हूँ दाल चावल मदू नॉर्मल खाने के लिए बहुत ज्यादा ही चट पड़ा रही थी और कुछ बेवा सुनेना गरमा गरम दाल चावल लेकर मदू के पास जाती है तो उसके मूँ में पानी आ जाता है और वो जैसे ही खाने के लिए हाथ बढ़ाती है कि तभी उसकी सास को फोन आ जाता है और वो मदू को वापस घर बुला लेती है इतनों दिनों से मदू सला दिखा रही थी तो वो बस अब दाल चावल को ही तलाशने लग जाती थी उच दिनों बार मदू को चक्कर आते हैं और वो जमीन पर गिर जाती है तभी नीलम आती है और उसके मूँ पे पानी डालते हुए कहती है बहू क्या हुआ बहू तु ठीक तो है ना तुझे चक्कर कैसे आये मैं तुझे तेरे कमरे तक लेकर चलती हूँ और खाने को भी लाती हूँ शायद तुझे कमजोरी हो गई है नेलम मदू को लेकर कमने में जाती है मदू के लिए नेलम कुछ खाने को लाती है और खिलाने लगती है लेकिन मदू कुछ भी खाने से मना कर देती है बहू क्या हुआ तु कुछ खा क्यों नहीं रही है देख रही हूँ मैं तुझे कब से तुझे कितने दिनों से कमजोरी हो गई है और अब तो कुछ खा भी नहीं रही है ऐसे तो तेरी जादा तब्यत खराब हो जाएगी ना माफ करना माजी, मेरी तब्यत मेरी तब्यत इसलिए खराब हुई है मैं बहुत कुछ खाती थी लेकिन दाल चावल मेरे घर में रोज बनता था और मैं वो ही कभी नहीं खाती थी और मेरी किस्मत देखो मेरी शादी ऐसे घर में हुई जहां दाल चावल ही नसीब नहीं होते है अच्छा, तो तेरी तब्यत इसलिए खराब हुई है जी माची, मुझे दाल चावल खला दो मेरा नब बहुत मैंने दाल चावल खाने का मधू की बाद सुनका नेलम उसके दाल चावल बनाती है और अपने हाथों से उसे खिलाती भी है शंतु अपनी बहु राखी से परिशाम थी क्योंकि दोनों ही सास बहुँँ में टीवी देखने को लेकर होड मची रहा करती ए प्रबू, आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? ये आपने बहुत गलत क्या अब वो किसके बरों से रहेगी? अरे ये तो बहु की आवाज है लेकिन वो रो क्यू रही है? केशव उस पर कभी हाथ तो नहीं उठा रहा कहीं उसके दादा तो नहीं निपट गए? ए प्रबू, मैं आपकी दिन रात पूजा करती हूँ लोटा दो, उस बच्ची को उसकी मा लोटा दो ये मैं अपनी आखों से नहीं देख सकती बहू, क्या बात है? क्यों रो रही है? इतना सब हो गया के तेरे माई के में बन कर ये टीबी, रोते नहीं है बहू अब क्या कर सकते तेरे दादा की वैसे भी 80 साल उमर थी ये तो बहुत बड़ी जिंदिगी देख लिए उन्होंने कब? कैसे? मेरे दादा जी से तो मेरी कल ही बात हुई थी तो वो मरे कब? अरे, मुझे किसी ने बताया क्यों नहीं कुछ अरे, तो तू सुबा सुबा क्यों रो रही है? मुझे तो लगा तेरे दादा निबट गए होंगे तो तू सुबा सुबा इतना क्यों रो रही है? मारा जीना हराम कर रही है आरे वो तो मैं टीवी में फिलम देख रही थी मा की ममता उसमें छोटी सी बच्ची को मा छोड़ कर चली जाती है माजी ये भगवान भी कैसा अन्याय करता है ये प्रभू पिम्ला ठीक ही कह रही थी कि गाउं की गबार बहू को तो तू ब्या कर ले बहू तो चुपो जा पर नमस्ट टीवी को किसी के हाथ बेच दूँगी शन्तू अपनी बहू के टीवी देखने की आदत से परिशान थी साथ ही इस बात से भी परिशान थी कि राखी जो भी टीवी में देखती थी उसे असल समझ कर रोने या दुखी हो जाया करती अरे संतू क्या सुभा साम टीवी ही देखती रहती है चलना पार्क में घूम आते हैं अरे नहीं नहीं बैट बैटना देखना सस्राल बिन सास नाटक में ना जाने इसकी सास कहां से आगी है अब पता चलेगा बहू को कि असल सास क्या होती है अरे संतू तू ये क्या बात कर रही है ये तो सच में देखने में बड़ा ही मज़ा आने वाला है अरी बहू कहां है दो कप चाय लेया अब शंतू तो अपनी पड़ोसन विमला के साथ टीवी देखी रही होती है लेकिन जब राखी अपनी सास और पड़ोसन के लिए चाय लेकर आती है तो वो भी टीवी के पास ही बैठ चाती है और टीवी देखने में सब इतने मगन होते हैं कि किसी को भी किसी चीज का ध्यान ही नहीं रहता अरे कहां को जाऊं, कहां छुपू, अरे ये हमारे मोहले में आतंकी हमला कब से होने लगा, अरे संतु मुझे भी कहीं छुपा ले अरे विमला, ये जरूर कांता के समधी ही होंगे, उनके बेटे ने मुसलिम लड़की घर में जो रखी है न, वो भी बिना निकाह किये तू सही कह रहे हैं संतु, वहीं आये होंगे मारने की धमकी देने के लिए अरे नहीं नहीं, आप दोनों जैसा समझ रहे हैं, वैसा कुछ भी नहीं है दरसल बात ये है कि आप लगों के साथ मैं भी टीवी देखने बैठ गई और मुझे किचन में चड़ा आलू उबलने के लिए कुकर पर ध्यानी नीदा और वो सीटी लगते लगते आवास कर गया क्या बहु, तुने किचन में कुकर ब्लास्ट करवा दिया और मैं यहां डरी सहमी ये सोच रहे हो कि मैं कहां जाऊं वा बहु वा, क्या बाते, तेरा टीवी देखना इतना जरूरी है कि तू अपने कामों को भूल कर टीवी में खुद को मगन कर लेती है अरे संतू, तू सम्हाल अपनी मुर्ख बहु को मैं तो चली, ना जाने कैसे दिमाग की है ये और तू भी इसे ही जेल रही है बस बहु बहु बहुत हो गया तेरा कभी कभी तो मैं खुद की पसंद को ही कोशती हूँ आज से तेरा टीवी देखना ही बन आज से तू घर के काम हो जाने के बाद ही मुझसे टीवी का रिमोर्ड मांगने आया करेगी माजी, आप मुझ पर ऐसा अत्यचार मुद कीजे एक पल में खाने के बिना रह सकती हूँ लेकिन टीवी के बिना मेरी मौत निश्चित है नहीं माजी, मैं टीवी के बिना नहीं रह सकती शन्तो भी अपनी बहु की बातों को सुनते हुए टीवी का रिमोर्ड अपने गले में धागे से बान लेती है मा जी ये आप अच्छा नहीं कर रही है आप एक दर्शक को उसकी टीवी से दूर कर रही है जिसमें उसकी जान बसती है मा जी आपको मेरा श्राप है आप ऐसा करके कभी खुश नहीं रहेंगी ठीक है बहू, अभी मुझे बहुत सारा काम है तू भी अपने काम पर ध्यान दे किचन साफ कर दूसरा आलू बालने के लिए चड़ा दे और अपने काम पर लग जा चली यहां से, रुखने की कोई जोरत नहीं है चल चल राखी तो उदास मन से अपने कामों में लग जाती है लेकिन इधर राखी के होल से जाने के बाद ही शन्तु फिर से टीवी चला कर बैट जाती है दूसरी ओर यह सब राखी देखी रही होती है लेकिन वो घर के काम करने के बाद अपनी सास से रात के कही ग्यारा बजे टीवी का रिमोर्ट मांगते हुए कहती है माजी आपने कहा था ना आप मुझे टीवी तब देखने देंगी जब मेरा सारा काम हो जाएगा तो लाओ मेरा सारा काम हो गया है अरे बहु काफी देर से टीवी चल रहा था उसे भी थोड़ा आराम करने दे और तू भी जाकर कमरे में आराम कर ले ठक गई होगी न जा जाकर तू भी आराम कर ले सुबा उठकर टीवी देख लियो नहीं माजी मुझे अभी टीवी देखने दो टीवी देखे बिना मुझे नीद नहीं आती थोड़ी दे टीवी देखूंगी बहु देख तू जितना भी हाथ पैर मार ले मैं तुझे टीवी का रिमोट देने से तो रही माजी मैं बता देती हूँ आपको और आपकी टीवी को दोनों को मेरी बद्वा लगेगी बड़ी आई बेबसी की बद्वा देने वाली चलिज जाकर सोजा टीवी टीवी तो ऐसे करती है जैसे टीवी तेरे बापने दहिज में दी हो अब राखी उदा सोकर होल में बैठ जाती है और कुछी देर बाद ही अपने कमरे में सोने जाती है इधर देर रात करीब दो बजे शंतु की घर चोर आता है अरे वावा घर देखके तो ऐसा लग रहा है आज अच्छी खासी कमाई हो जाएगी अरे किसी चीज के ज़रत तो नहीं है मुझे अभी बस ये टीवी ले जाता हूँ वैसे बे मेरी घर वाली बहुत परिशान करती है टीवी टीवी करके अब उसको टीवी दे दूँगा अब चोर भी शन्तू के घर से टीवी निकाल कर ले जाने लगता है तो उसे टीवी का रिमोट याद आता है अब वो हाथ में लिया टीवी को सोफे पर रखकर घर में रिमोट ढूनने लगता है इस उम्र में अब सही से नीन भी नहीं आती है ना जाने जिन्देगी कैसी हो गई है एक पल को तो लगता है कि सब को छोड़ छाड़ कर कहीं चले जाओं अरे टीवी या क्या कर रहा है लगता है मेरे बहु ने ही किया है अब तो इस औरत को मैं रिमोट न दूँ और अब ये मेरे ही गले में रहने वाली है अच्छा, मतलब इस टीवी का रिमोट इस बुरिया के गले में है लेकिन इसे लू कैसे अब शन्तु पानी पीने के बाद अपने कमरे में सोने चली जाती है तो चोर भी उस रिमोट को छुपके से निकाल ले जाता है अब सुभा जब राखी उठती है तब वो हॉल में टीवी ना देख कर रोने लगती है माजी ये आपने अच्छा नहीं किया आपने मेरी जान मेरी टीवी मुझे से दूर कर दिया आपने ये अच्छा नहीं किया अरे क्या हो गया क्यों सुबा सुबा चिला रही है तू फिर से माजी आपने टीवी बेच कर अच्छा नहीं किया मुझे आप से बहुत शिकायत है माजी मैंने तो रात में खुछ टीवी सोफे पर देखा था और रिमोट, रिमोट करांगे मेरे गले में से लगता है टीवी चोरी हो गई और कले ड्रामा अगर ऐसा है तो ये मेरी बद्वा लगी है टीवी को चलो ना रहा बास ना बजेगी बासुरी राखी को जब ये पता चलता है कि टीवी चोर चोरी करके लिए गया है तो उसके दिल को बड़ी तसल्ली मिलती है दोस्तो अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करे शेयर करे और कमेंट करके बताए कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा